Hello friends, welcome back to CG job education. साथियों, जल्दी से हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि हम आपको अपने चैनल के माध्यम से सहायक शिक्षक शिक्षक की पूरी तैयारी करवाते हैं। सहायक शिक्षक की अपलोड वीडियो आपको मिल जाएंगी, प्रतिदिन आपको MCQs test series live class मिल रही है। ठीक है, चलिए आज हम इस वीडियो में चर्चा करने जा रहे हैं जो बारह हज़ार चार सौ नवासी पद है उसमें सहायक शिक्षक के कितने पद आ रहे हैं, शिक्षक के कितने पद हैं, व्याख्याता के कितने पद हैं और कौन से वर्ग को अनुभव पर अंक मिलने वाला है, इसी पर हम चर्चा करेंगे। चूँकि ये पुरानी बातें हैं, आप सभी इसको एक बार रिकॉल कर लें, इसलिए हमने ये वीडियो बनाने का सोचा था। ठीक है, तो चलिए हम सीधे वीडियो पर आते हैं। बात करेंगे हम अलग-अलग पदों की। तो साथियों, जैसा कि आप जान रहे हैं, कैबिनेट की जब मीटिंग हुई थी तो महत्वपूर्ण फैसला लिया गया था, जिसमें आपका फैसला था कि चार हजार, बारह हजार चार सौ नवासी पदों पर शिक्षकों की भर्ती होंगी और ये जो भर्ती है बस्तर और सरगुजा संभाग में ही किया जाना है। ये चीज़ें निकल कर सामने आई थी कैबिनेट मीटिंग में, ठीक है, जिसमें फैसला लिया गया था साथियों। उसके बाद बहुत सारे साथियों द्वारा लगातार आवाज़ भी उठाया गया कि सभी संभाग में वैकेंसी आना चाहिए, सभी जगह सभी जिलों में भर्ती आना चाहिए। लेकिन आज तक की स्थिति में जो चीज़ें निकल कर आ रही है उसके हिसाब से केवल बस्तर और सरगुजा संभाग तथा उसके अंतर्गत आने वाले जिलों में ही शिक्षकों की जो भर्ती है वो आएगी। बात करें साथियों हम अलग-अलग विषयवार पदों की, तो आपको स्क्रीन पर शो हो रहा है 6285 पदों पर सहायक शिक्षक की भर्ती किया जाना है। 5772 पदों पर शिक्षकों की भर्ती होंगी, साथ ही साथ 432 पदों पर व्याख्याता की भर्ती किया जाना है। तो साथियों आपका देखिए सहायक शिक्षक में बम्पर भर्ती होना है 6285, शिक्षक 5772 और व्याख्याता के 432 बड़े पदों पर भर्ती होंगी। तीनों वर्गों को मिलाकर हम बात करें तो बारह हजार चार सौ नवासी पदों पर बड़ी भर्ती का जो नोटिफिकेशन है बहुत जल्दी जारी होने वाला है। जी हाँ, कयास लगाए जा रहे हैं कि मई में ही आपका ये तमाम जो भर्तियां हैं वो विभाग द्वारा निकाली जा सकती है। इसके लिए बहुत ही जल्दी से मिशन मोड में अब भर्ती की योजना बन रही है।
साथियों, कौन से वर्ग को अनुभव पर अंक दिया जाएगा, इस पर भी सवाल बना हुआ है। तो मैं बात कर लूं, आपको स्क्रीन पर दिख रहा होगा, आप देख पा रहे हैं यहाँ पर। तो प्रत्येक देखिए, यहाँ पर जो अतिथि शिक्षक के रूप में कार्य करते हैं, अर्थात जो गेस्ट टीचर के रूप में काम कर रहे हैं, उनको प्रत्येक वर्ष दो अंक बोनस दिया जाएगा। अर्थात यदि वो दस साल, पाँच साल तक काम किया तो उसको दस अंक बोनस, अधिकतम दस अंक बोनस है, अर्थात दस अंकों का बोनस उसको प्रदान किया जाएगा। ये सिर्फ और सिर्फ व्याख्याता, स्पेशली हम बात करें, देखिए व्याख्याता में अतिथि व्याख्याता तो हैं, लेकिन आप देखेंगे कि बस्तर और सरगुजा के कुछ इलाकों में आपको सहायक शिक्षक और शिक्षक में भी यही मिलते हैं। जी हाँ, सहायक शिक्षक और शिक्षक संवर्ग में भी आपका अनुभव पर अंक वहाँ से भी मिलेगा, क्योंकि सहायक शिक्षक शिक्षकों के भी अतिथि शिक्षक की भर्ती वहाँ पर हुई है। इसका वीडियो भी मैं आ, पिछली बार लाया हुआ था, अतिथि शिक्षक की वैकेंसी आई हुई थी कई जगहों पर। मेरे चैनल में आप जाएंगे तो आपको मिल सकता है, पुराना वीडियो है, अभी पता नहीं है मुझे, बहुत लंबा समय हो गया। लेकिन सभी वर्गों में, सभी वर्गों में आपका साथियों गेस्ट के रूप में टीचर कार्यरत रहे हैं और काम कर भी रहे हैं, तो उन जगहों के टीचर को अनुभव पर अंक मिलेंगे। तो ऐसी स्थिति में यदि वो अच्छे अंक ला नहीं पाते हैं और अनुभव उनका ज़्यादा है तो उनकी योग्यता के अनुरूप उनको अंक दिया जा सकता है, जिससे कि उनका कहना चाहिए पद स्थापना भी हो सकता है, वो क्राइटेरिया में आ सकता है। तो इस बात को भी आपको ध्यान रखना है कि इस बार बोनस पर अंक दिया जाएगा, अनुभव पर अंक दिया जाएगा, तो उसके हिसाब से आप जो अपनी तैयारी है साथियों उनको थोड़ा और अच्छे से रखें, स्ट्रांग तैयारी करें, ठीक है, क्योंकि सभी वर्गों में आपको अतिथि शिक्षक मिल जाएंगे, इसलिए ये जो साथी है वो आराम से आपके पद लेंगे, क्योंकि भाई अनुभव दस नंबर बहुत मायने रखता है, एक नंबर में सौ से भी ज़्यादा कैंडिडेट आपको मिल जाएंगे, ठीक है। तो बिल्कुल आपको इन चीज़ों को भी ध्यान रखना है और उसके अकॉर्डिंग यदि आपके पास अनुभव नहीं है तो आप उससे पाँच साल का दस अंक दिया जा रहा है तो आप दस अंक के लिए आप पाँच साल का मेहनत आप इसी साल आपको करना पड़ेगा, तभी आपका जो चयन है वो हो सकता है। तो ये तो रहा आपके उन सवालों के जवाब साथियों जो आप हमसे लगातार पूछते रहते हैं। तो बारह हज़ार चार सौ नवासी पद में ये जो भर्ती है वो होने वाली है, बहुत जल्दी इसका जो नोटिफिकेशन आने वाला है। आगामी नोटिफिकेशन किस्मत की बात है साथियों, शिक्षक भर्ती का भी हो सकता है।
आप इंतजार करें, समय है, वक्त है, शनिवार तक कुछ भी चीज़ें, कुछ भी पॉजिटिव न्यूज़ और मिल सकती है। वैसे भी रेगुलर पॉजिटिव न्यूज़ मिलता ही जा रहा है। कल की स्थिति में भी आप जान रहे हैं, नियुक्ति भर्ती से संबंधित कल भी न्यूज़ जारी हुआ था और आज की स्थिति में आपका देख पाए होंगे तो सीजीपीएससी के माध्यम से भी आज बहुत ही सकारात्मक खबर आप सभी को देखने को मिला होगा। ऐसे ही रेगुलर कुछ न कुछ अपडेट्स, कुछ न कुछ पॉजिटिव न्यूज़ जो है मिलती रहती है और हम अपने चैनल के माध्यम से निरंतर आप तक साझा करते रहते हैं। जो साथी नए होंगे वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे ताकि उनको भी कोई भी नोटिफिकेशन अगर आए तो सबसे पहले उन तक हमारा जो नोटिफिकेशन है वो पहुंच सके। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। जय हिंद साथियों।